साथियों, आपने इतने वर्षों के शासन में Congress ने जिस तरह Himachal के साथ विश्वासघात किया है, जो छल किया है, उसके सबसे बड़े भुक्तभोगी Himachal के ही लोग हैं। Congress ने Himachal को हर बुनियादी चीज के लिए तरसा दिया था। वहीं भाजपा है जिसने Himachal के हर घर घर को बुनियादी सुविधाओं से जोड़ने के लिए दिन रात ईमानदारी से प्रयास किया है। इस वजह से आज Himachal के लोग, पूरे देश के लोग भाजपा पर इतना विश्वास करते हैं। भाजपा पर देश का ये भरोसा लगातार मजबूत होता जा रहा है। अभी दो तीन दिन पहले ही देश के कुछ राज्यों में उपचुनाव के परिणाम आए हैं। आपने देखा होगा कि जहां कभी भाजपा को बहुत कमजोर माना जाता था, वहां भी लोगों ने कमल का फूल बढ़ चढ़ करके खिला दिया है। लेकिन Congress जहां बहुत ताकतवर होती थी, सरकार में होती थी या तो कभी मुख्य विपक्षी दल होती थी, वहां की Congress की स्थिति दिनों दिन बिगड़ती ही जा रही है। जो क्षेत्र कभी Congress का गढ़ माने जाते थे, वहां से Congress का पूरी तरह से सफाया हो गया है। उड़ीसा जितना बड़ा राज्य, Congress गायब, तेलंगाना Congress साफ, यूपी बिहार ने तो बहुत पहले ही Congress को विदा कर दी है। इसकी वजह है Congress द्वारा खुद को ईश्वर रूपी जनता जनार्दन से भी वो अपने आप को बड़े शहंशाह मानते हैं, बड़े मानते हैं। उसी का ये नतीजा है कि जनता लगातार उनको सजा दे रही है। और आज Himachal के लोग भी Congress को भली भांति समझ चुके हैं, जान चुके हैं। Congress को लगता है कि Himachal हमेशा पांच साल उसके, पांच साल मेरे वाले फॉर्मूले पर ही चलेगा।
पांच साल मैं मौज करूं, पांच साल तुम करो, फिर मैं पांच साल के बाद आ जाऊंगा, यही फॉर्मूला लेकर के चले। और इसलिए कांग्रेस के नेता हिमाचल की, हिमाचल के लोगों की कोई परवाह नहीं करते। कांग्रेस के लोगों को लगता है कि कोई काम नहीं करेंगे तो भी पांच साल के बाद तो लोग लाने ही वाले हैं, वापस आ ही जाएंगे। आप मुझे बताइए साथियों, कांग्रेस यहां पिछले पांच साल से विपक्ष की भूमिका में है, लेकिन इस दौरान दिल्ली से कांग्रेस के ऑल इंडिया लीडर लोकसभा चुनाव के प्रचार को छोड़ करके क्या कभी आपका हाल पूछने के लिए आए थे क्या? कभी आए थे क्या? कभी आपका हाल जानने के लिए आए थे? कभी कोई मुसीबत आई तो वो आपके पास आए थे? भाइयों बहनों, जरा पांच साल का हिसाब निकालिए। लोकसभा में, राज्यसभा में हिमाचल से जुड़े कोई विषय आए हो, हिमाचल के लिए आवाज उठाई हो किसी कांग्रेसी ने, ऐसी कोई घटना आपने सुनी है क्या? भाइयों बहनों, आपकी चिंता इनको पांच वर्षों तक इसलिए नहीं आई क्योंकि इनको भरोसा था कि हिमाचल तो पांच साल के बाद कुर्सी दे ही देता है, मेहनत करने की क्या जरूरत है, लोगों की परवाह करने की क्या जरूरत है, रिवाज है, काम हो जाएगा। भाइयों बहनों, जो विपक्ष तक का काम जिम्मेवारी नहीं से निभा सकते, विपक्ष के नाते आपके सवालों को लेकर के जो हिलते भी नहीं है, वे सरकार में आने के बाद आपके लिए क्या करेंगे भाइयों? ऐसे लोगों पे भरोसा कर सकते हैं क्या? इसलिए अब हिमाचल के लोगों ने भी ठान लिया है कि अब तो कांग्रेस को हिमाचल से बिस्तरा बोरिया उठा करके निकालना ही पड़ेगा। और इसलिए हमारे भाइयों बहनों, आज ये देवभूमि पुकार रही है, आज ये देवभूमि कह रही है, भाजपा को फिर वापस लाएंगे, हर बूथ पर कमल खिलाएंगे।